आज मैं आप लोगों को बताऊंगा आठ ऐसे टूल्स जो कि आपको हेल्प करेंगे एक अच्छा कलर कॉम्बिनेशन फाइंड आउट करने के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज मैं आप लोगों को आठ टूल्स के बारे में बताने वाला हूँ जो कि कलर कॉम्बिनेशन फाइंड आउट करने के लिए आप लोगों को हेल्प करेंगे। ना मैं कोई डिज़ाइनर नहीं हूँ, लेकिन मैंने बहुत सारे डिजिटल एसेट्स पे काम किया है, जैसे कि websites हो गए, ब्लॉग्स हो गए, apps हो गए। So for that I need some good colour combinations and उसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ इन सारे टूल्स का। आप लोग भी इन सारे टूल्स का यूज़ कर सकते हैं apps के लिए, websites के लिए, ब्लॉग्स के लिए, कुछ भी इमेज वगैरह डिज़ाइन कर रहे हैं उसके लिए, क्लाइंट वर्क के लिए, इनफैक्ट इंटीरियर डिज़ाइनिंग के लिए और ड्राइंग के लिए। मीन्स जिस किसी भी आपको फील्ड में रिक्वायरमेंट रहेगी कलर कॉम्बिनेशन ढूंढने की, आपको ये वाले टूल्स यहाँ पर हेल्प करेंगे। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला है यहाँ पर हमारे पास कलर्स डॉट को। यहाँ पर आपको जाना है, स्टार्ट द जनरेटर पे हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे। सारी websites के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ Color Combinations आ गए हैं। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे एड्स को हाइड कर देता हूँ। तो ये कुछ Color Combinations बता रहा है। मैं स्पेस दबा करके ये सारे चेंज कर सकता हूँ, काफ़ी ईजी रहता है इसको ऑपरेट करना। तो स्पेस दबा करके जो भी मुझे कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पे पसंद आ रहा है मैं उसको सिलेक्ट कर लूँगा। फॉर एग्जांपल ये है। अब मैं चाहूँ तो इसको यहाँ पे लॉक भी कर सकता हूँ। ये वाला कलर मैंने लॉक कर दिया तो बाकी कलर्स यहाँ पे रोटेट होंगे। मैं इसको वापस से अनलॉक कर देता हूँ। एंड यहाँ पर एक और चीज़ जो मुझे अच्छी लगती है वो है यहाँ पर मैं इसका सैचुरेशन वगैरह कम कर सकता हूँ। अगर मुझे डिज़ाइन के हिसाब से ऐसा चाहिए तो मैं यहाँ पर सैचुरेशन कम करके यहाँ पे ब्राइटनेस, टेम्परेचर वगैरह यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ। ये चीज़ मुझे इस, इस टूल की काफ़ी अच्छी लगती है। देन एक बार ये सिलेक्ट हो गया तो मैं इसको यहाँ पर एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ, पीडीएफ में, इमेज में, सीएसएस में, एसवीजी में भी एक्सपोर्ट हो जाता है। सो दैट्स रियली गुड. हमारे पास जो नेक्स्ट website है वो है कलर हंट डॉट को। अगर आपको कलर पैलेट्स वगैरह चाहिए तो ये काफ़ी अच्छी website है। मैंने अपने apps के लिए इसका काफ़ी यूज़ किया है। यहाँ पे मैं पॉपुलर पे चले जाता था एंड जो भी पॉपुलर यहाँ पर कुछ मुझे लगता था, जैसे ये एक रेड वाला है, अगर मुझे कुछ ऐसा डार्क थीम के ऊपर कोई ऐप बनाना है तो मैं इसका यूज़ कर सकता था। एंड देन जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ये कॉपी हो जाएगा जो भी इसका कलर कोड रहेगा। अगली जो website है वो है ह्यू स्नैप। ये भी मुझे अच्छी लगी है। यहाँ पर मैं नीचे जाता हूँ और मुझे यहाँ पे कलर पैलेट्स मिल जाते हैं। अगेन ये कलर पैलेट्स के लिए है। और अगर मुझे किसी स्पेसिफिक कलर का पैलेट चाहिए, for example I need something in blue, तो यहाँ से मैं ब्लू सिलेक्ट कर देता था एंड देन यहाँ पर मुझे उसका कलर मिल जाते थे। कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स कौन से हैं, मोनोक्रोमैटिक कलर कौन से हैं, तो ये भी इसकी एक अच्छी चीज़ है। मेनली मैं इसका यहाँ पर कलर पैलेट्स के लिए यूज़ करता था। अगली जो website है वो है यू आई ग्रेडियंट्स। अगर आपको ग्रेडियंट्स चाहिए, ग्रेडियंट्स का भी मैंने काफ़ी यूज़ करा है। ग्रेडियंट्स का आप लोग भी यहाँ पे काफ़ी यूज़ करोगे। तो ग्रेडियंट्स के लिए यहाँ पर शो ऑल ग्रेडियंट्स पे मैं चले जाता था एंड देन जो भी आपको जिस भी कलर में चाहिए, जो भी आपको बेस कलर चाहिए, for example I need something in black, तो फिर यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड देन जैसे ये रॉयल वाला, तो ये मेरा एक ग्रेडियंट हो गया। तो इस तरीके से यहाँ से हमारे ग्रेडियंट्स बन जाते हैं। काफ़ी अच्छे ग्रेडियंट्स ये दे देता है।
So this is another gradient. And then इसकी मुझे सबसे अच्छी चीज़ ये लगती है कि यहाँ पे मुझे सी एस एस भी मिल जाती है, तो अगर मैं वेब पे काम कर रहा हूँ तो काफ़ी हेल्पफुल हो जाता था ये। अगला जो है वो है वेब ग्रेडियंट्स। वेब ग्रेडियंट्स पे अगेन यहाँ पर आपको ग्रेडियंट्स मिलेंगे। अगर मुझे वहाँ से कोई ग्रेडियंट्स नहीं मिल रहे थे तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ। यहाँ पर भी अच्छा कलेक्शन है, लेकिन आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना पड़ता है, यहाँ पे कलर्स के हिसाब से नहीं बताता है आपको, तो स्क्रॉल करके आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। इसकी एक अच्छी बात मुझे लगती है कि ये फुल स्क्रीन में हो जाता है, तो अगर मुझे कुछ रिकॉर्ड करना हो और मुझे बैकग्राउंड चाहिए हो किसी ग्रेडियंट का, तो फिर मैं यहाँ पे इसका यूज़ करता हूँ। मैं यहाँ पर इसको ऐसे फुल स्क्रीन पे कर देता हूँ और इस आर्ट को हाइड कर देता हूँ, तो यहाँ पर इस तरीके से मैं रिकॉर्ड भी कर सकता हूँ। अगला टूल है हमारे पास Canva की तरफ से। Canva जो कि एक काफ़ी अच्छा इमेज एडिटर है ऑनलाइन, इसका मैं डिटेल रिव्यू कर चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। इसमें एक यहाँ पे काफ़ी अच्छा टूल भी आपको फ्री में मिलता है कि अगर कोई इमेज है, मुझे ये जानना है कि उस इमेज में कौन-कौन से मेन कलर्स का यूज़ हुआ है, तो वो मुझे इस टूल के थ्रू यहाँ पे पता चल जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं ट्राई डेमो इमेज करता हूँ, जैसे ये एक इमेज है, तो मुझे इस इमेज के थ्रू यहाँ पे कलर्स मिल जाते हैं कि इस इमेज में यहाँ पे कौन-कौन से कलर्स का यूज़ किया गया है। अब अगर मान लो मैं किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहा हूँ, उनका पहले से कुछ डिज़ाइन ऑलरेडी है, उनका लोगो वगैरह बना हुआ है, तो मैं उसको यहाँ पे डालता था एंड देन यहाँ से मुझे कलर्स मिल जाते थे एंड मैं उस कलर्स का यूज़ करके ही वेबसाइट या ऐप या जो भी मुझे बनाना रहता था वो मैं बना लेता था। तो ये काफ़ी यूज़फुल टूल है, अगर आपके पास इमेज है एंड उस इमेज के बेसिस पे आपको पूरी डिज़ाइन करनी है, काफ़ी यूज़फुल टूल है, मैंने इसका काफ़ी यूज़ किया है। फिर देन यहाँ पे कलर व्हील आपको मिल जाता है, अगर कुछ कलर्स आपके हैं, आपको उसके शेड्स चाहिए डिफरेंट, ये यूट्यूब थंबनेल्स बनाने के टाइम पे काफ़ी काम में आता है कि अगर मुझे कुछ कॉम्प्लीमेंट्री चाहिए, कुछ मुझे स्टैंड आउट वगैरह करना है, तो Color Combinations में हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री, एनालॉगस, ट्रायडिक, टेट्राडिक, इन सब के यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। देन लास्ट है हमारे पास पैलेटन। पैलेटन अगेन यहाँ पे कलर व्हील आपको प्रोवाइड करा देता है। इसकी मुझे एक अच्छी बात यह लगती है कि जैसे ही मैं यहाँ पे कलर सिलेक्ट करता हूँ, ये मुझे उसके सारे शेड्स यहाँ पे बता देता है। For example I need something in let's say green, तो यहाँ पे मुझे ग्रीन के सारे शेड्स मिल गए हैं। ये मुझे इसके काफ़ी अच्छे लगते हैं, इसने लगभग सारे शेड्स ही बता दिए मुझे। और अगर मुझे इसके बाद अगेन यहाँ पे चेंज करना है, इसको मोनोक्रोमैटिक में करना है या फिर, अ, ट्रायड में करना है या फिर टेट्राड में करना है, तो ये सब मुझे यहाँ पर ऑप्शंस इसके दे देता है। सो ये थे कुछ टूल्स जिनका मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ कलर सिलेक्शन के टाइम पर। अगर आपके पास भी कोई इस तरह के इंटरेस्टिंग टूल्स हो तो do let me know in the comment section below. So that's all for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.